हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज के इस वीडियो के माध्यम से, इस सेशंस के माध्यम से हम जानेंगे कि TRANSVERSE FILLET WELD और PARALLEL FILLET WELD क्या होता है और किसके लिए डिज़ाइन किया जाता है, किस प्रकार की स्ट्रेंथ के लिए, किस प्रकार इसकी डिज़ाइनिंग की जाती है, किस प्रकार के स्ट्रेंथ के लिए डिज़ाइन की जाती है और दोनों की स्ट्रेंथ में क्या रिलेशंस है। तो आइए बच्चों जानते हैं TRANSVERSE FILLET WELD कैसा होता है। TRANSVERSE FILLET WELD बच्चों आपको दिख रहा होगा सामने, ये बच्चों ये एक दूसरे के ऊपर एक प्लेट रखी गई है और सीधे हमने क्या कर दिया है, इसको ऐसे में, इसको हमने ऐसे में जैसे आपको सामने दिख रहा है इसको वेल्ड कर दी, तो हम कहते हैं सिंगल TRANSVERSE FILLET WELD. अगर देखिए ये एक दूसरे के ऊपर एक एक प्लेट आ रही है, जहां पर एक प्लेट का सिरा दूसरे प्लेट के ऊपर आ रहा होगा, उन सिरों को हम वेल्ड कर दें। अगर हम एक यहाँ पर वेल्ड कर दें तो इसको सिंगल TRANSVERSE FILLET WELD करेंगे। अगर नीचे से, जहां पर नीचे वाली प्लेट का सिरा जो है वो ऊपर वाली प्लेट पर मिल रहा होगा, वहां पर भी हम उसको वेल्ड कर दें तो इसको डबल TRANSVERSE FILLET WELD कहा जाएगा। तो ये आपका TRANSVERSE FILLET WELD. और TRANSVERSE FILLET WELD की अगर हम बात करें तो हमेशा ये टेंसाइल स्ट्रेंथ के लिए डिजाइन किया जाता है। PARALLEL फिलेट की अगर बात करें तो कुछ इस तरीके से एक प्लेट है एक दूसरे के ऊपर रखी गई है, एक प्लेट ये है, उसके नीचे दूसरी प्लेट है, हमने ऊपर वाली प्लेट को नीचे वाली प्लेट के साथ इस तरीके से हमने क्या कर दिया है, वेल्ड कर दिया है। इस प्रकार के जो ज्वाइंट होते हैं, इस प्रकार के जो वेल्डिंग ज्वाइंट होते हैं, ये आपके शियर स्ट्रेंथ के लिए डिजाइन किए जाते हैं। इसको PARALLEL FILLET WELD कहा जाता है, PARALLEL FILLET WELD. और अगर हम बात करें दोनों की स्ट्रेंथ की, तो हमेशा ध्यान रखें strength of transverse fillet weld जो होती है आपकी 1.17 टाइम होती है आपकी किसके, strength of parallel fillet weld के।